Welcome back friends to part two of this video series on erectile dysfunction. Erectile dysfunction मतलब लिंग खड़ा नहीं हो रहा है, लिंग में प्रॉब्लम है। हो सकता है आपने मेरा पार्ट वन मिस कर दिया हो तो पार्ट वन डिस्क्रिप्शन में है। पार्ट वन में मैंने बताया था आपको ED से लेके सात क्वेश्चन क्यों होता है, कैसे होता है, कब होता है, किसको होता है। और आज का टॉपिक है कि आपको ED हो चुका है, पेनिस काम नहीं कर रहा है, तो क्या इलाज है, क्या करे उसका। डाइट ठीक कर लिया, एक्सरसाइज कर लिया, वजन कम कर लिया, बहुत खुश रहते हो, स्ट्रेस कम कर लिया, फिर भी लिंग तो खड़ा नहीं हो रहा। तो अगर लिंग को खड़ा करना है फिर से और सेक्स के लेने लुत्फ, तो इस वीडियो के पार्ट टू को ज़रूर पूरा देखना, क्योंकि इसमें मैंने आपको ED के होम सॉल्यूशन से लेकर सर्जिकल सॉल्यूशंस तक सब कुछ कवर किया है। सात क्वेश्चन है, एक लिस्ट मेरे पीछे है, सातों क्वेश्चन ज़रूर देखना। अगर आप चाहते हो सिर्फ कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन देखना तो डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प्स है, आप टाइम स्टैम्प पे क्लिक करेंगे तो सीधा क्वेश्चन पे जाएंगे और आपको मिलेगा आपका जवाब। तो let's start.
Erectile dysfunction के लिए First-Line Treatments क्या हैं और वो कैसे काम करते हैं?
तो erectile dysfunction का First-Line Treatment दवाइयाँ नहीं है, erectile dysfunction का First-Line Treatment Exercise है। तो मोस्ट कॉमनली पेनिस में जब ब्लड सप्लाई खराब होता है तो उसका रीज़न या तो हार्मोन होंगे या वीनस लीक होगा या आर्टेरियल डिसफंक्शन होगा। तो उसको आप कीगल एक्सरसाइज, पेनाइल मसाज और पेल्विक फ्लोर रिहेबिलिटेशन से ठीक कर सकते हैं। थोड़ी वॉकिंग स्टार्ट कीजिए, उससे आपका हार्ट रेट ठीक होगा। थोड़ी मसल एक्सरसाइजेज, कैलिस्थेनिक्स स्टार्ट कीजिए, उससे आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ेगा। थोड़ा कीगल्स करिए, उससे आपके वेन्स इंप्रूव होंगे। थोड़ा पेनिस की मसाज करिए, उससे आर्टरीज खुलेगी। थोड़ा खाने को ठीक करिए, उससे आपका टेस्टोस्टेरोन बूस्ट होगा, आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल ठीक होगा। तो इन सब के कॉम्बिनेशन से आप 90% अपने ED को कंट्रोल में ला सकते हैं। अगर नहीं आता तो फिर हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, जो है मेडिकल ट्रीटमेंट।
लाइफस्टाइल में बदलाव और होम रेमेडीज का erectile dysfunction के इलाज में क्या रोल है?
तो जैसे मैंने बताया आपको स्टेप वन तो लाइफस्टाइल तो है ही डिसऑर्डर। अगर आप क्रॉनिकली बैठे हैं, एक्सरसाइज छोड़ दी है, खुश रहना भूल गए हैं, स्मोकिंग करे जा रहे हैं, हाथ में सिगरेट अटकती रहती है, शराब का सेवन करते हैं, वाइफ का खुश नहीं रहते हैं, घूमते फिरते नहीं है, तो डेफिनेटली आपके कॉर्टिसोल बढ़ेंगे, हार्मोन खराब होंगे। तो अपने लाइफस्टाइल को चेंज करिए, अपनी शुगर ठीक करिए, बीपी कंट्रोल लाइए, खाने को ठीक करिए, बहुत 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 ज़्यादा फर्क आपको महसूस होगा। सेकंड आता है ट्रेडिशनल होम रेमेडीज़। अब इसके अंदर दवाइयाँ हैं, आयुर्वेदिक है, होम्योपैथिक है, जैसे गार्लिक का सेवन कहते हैं, अश्वगंधा कहते हैं, शिलाजीत कहते हैं, वाइट मूसली कहते हैं। ये बेसिकली सब दवाइयाँ जो है इनमें कुछ ना कुछ तो बेनिफिशियल है ही। तो आप अपने किसी अच्छे सेंटर में से ये बेसिक दवाइयाँ, सप्लीमेंट्स है, जैसे अश्वगंधा तो स्टार्ट करना चाहिए, शिलाजीत आपको स्टार्ट करना चाहिए, आपको जो ये गार्लिक के यूज़ है उसको स्टार्ट करना चाहिए, वाटरमेलन से आपको स्टार्ट करना चाहिए, बीट रूट जूस से स्टार्ट करना चाहिए। ये नाइट्रस इंप्रूव करते हैं, आपके हार्मोन्स को ठीक करते हैं। तो ये आप बेसिकली घर बैठे, विटामिन डी है, सूरज का सेक, कपड़े उतार के थोड़ा विटामिन डी ग्रहण कीजिए, थोड़ा मॉर्निंग में वॉकिंग करिए, ऑयलिंग करिए, इससे भी आपको काफ़ी हद तक फर्क पड़ेगा।
Erectile dysfunction के इलाज के मेडिकल ट्रीटमेंट ऑप्शंस क्या हैं?
तो अगर आप ये सब लाइफस्टाइल चेंजेस और बेसिक ट्रीटमेंट्स अपने घर पे ट्राई कर चुके हैं तो उसके बाद आता है मेडिकल ट्रीटमेंट। मेडिकल ट्रीटमेंट मतलब एलोपैथिक ट्रीटमेंट। एग्जाम्पल के तौर पे आपके घर में किसी को हार्ट में दिक्कत हुई, पेन हुई, तो डॉक्टर बोले आपको आप ना हार्ट बाईपास करा लो, कराएंगे आप? नहीं कराएंगे। आप बोले डॉक्टर साहब बाईपास नहीं कराना है, पहले बताइए क्या चेंजेस करें, मैं डाइट चेंज करूँगा, दवाइयाँ लूँगा। उसी तरह पेनिस के लिए भी बहुत सारी मेडिकेशंस है, हार्मोनल है, पीडी फाइव इनहिबिटर्स है, ब्लड थिनर्स है, वैस्कुलोजेनिक ड्रग्स है, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स है, बहुत क्लासेस की ड्रग्स है जिनको यूज़ करके हम इरेक्टाइल डिसफंक्शन को ठीक कर सकते हैं।
साइकोलॉजिकल थेरेपी से इरेक्टाइल डिसफंक्शन के इलाज पर क्या असर पड़ता है?
सो साइकोलॉजिकल ED मेरे हिसाब से एक बकवास थिंग है, आप पागल नहीं हो। साइकोलॉजिकल आदमी भी इरेक्शन आता है, सेक्स करता है। साइकोलॉजिकल ED तीन कंडीशंस है जहाँ पर मुझे लगता है साइकोलॉजिकल ED होता है। पहला है कॉन्फ्लिक्ट, मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट, कि आपकी और आपकी वाइफ की बन नहीं रही है किसी और कारण से, सास की वजह से, पैसे की वजह से, डाउरी की वजह से, काम, कोई भी रीज़न है। तो अगर आपको अपनी वाइफ से लड़ाई झगड़ा है तो कई बार उनसे सेक्स करने की इच्छा नहीं होती, तो उसके अंदर अगर कपल काउंसलिंग हो, वाइफ के झगड़े खत्म हो जाए, तो मैंने देखा है कि फिर से कपल सेक्स करना शुरू कर देते हैं। दूसरा होता है हाई स्ट्रेस एनवायरनमेंट। कई बार आदमी इतना ज़्यादा काम कर रहा है कि उसको नींद ही नहीं मिल पा रही है। Security guards, police officers, doctors, pilots, आज के दिन में आप देखा होगा रात को ड्यूटी है, सुबह ड्यूटी है, काम पे जा रहे हैं, घर पे आ रहे हैं, टाइम नहीं मिल रहा है, वाइफ भी वर्किंग है, तो इतने हाई स्ट्रेस में भी आपका पेनिस काम करना कम कर देगा और आपका सेक्स का मन उचट जाएगा। यहाँ पर भी अपने लाइफस्टाइल चेंजेस और ऑफिस चेंजेस से आप काफ़ी हद तक आराम पा सकते हैं। फिर एक होता है साइकोलॉजिकल ED जो देखा जाता है पागलों में। पागलों में मतलब कि जो हाई, जिसको हम कहते हैं डिप्रेशन से स्किट्सोफ्रीनिया है, या जिसके अंदर साइकोटिक डिसऑर्डर है, जहाँ पर मरीज़ जो है वो नॉर्मल है ही नहीं। तो नॉर्मल मरीज़ नहीं है तो उसमें इरेक्शन का इतना रोल है नहीं, क्योंकि उसका कोई सेक्सुअल पार्टनर तो है नहीं। तो ये मरीज़ भी दवाइयों के बाद काफ़ी हद तक ठीक हो जाते हैं।
एंड्रोलॉजिस्ट्स कैसे इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए सबसे अच्छा इलाज चुनते हैं?
तो हेल्थ केयर प्रोवाइडर की क्वालिफिकेशन और इरेक्टाइल डिसफंक्शन का एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है कि वो क्या ट्रीटमेंट आपको ऑफर करेगा। तो किसी की ट्रेनिंग साइकोलॉजिकल हुई है तो वो साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट ही देगा, किसी की ट्रेनिंग अगर सपोज आयुर्वेदिक में हुई है तो आयुर्वेदिक की ट्रीटमेंट देगा। तो जब आप हेल्थ केयर प्रोवाइडर को चूज़ करते हो तो ऑटोमेटिकली आप अपना ट्रीटमेंट चूज़ कर लेते हो। पर अगर आप जाते हो किसी एंड्रोलॉजिस्ट के पास तो वो आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव केयर आपके लिए दे सकता है। तो जब कोई पेशेंट हमारे पास आता है तो हम असेस करते हैं सबसे पहले कि उसका ED है कितना, उसको ED हुआ कैसे है, उसका ED का क्या स्टेज है और पेशेंट की मानसिक और शारीरिक और फाइनेंशियल स्थिति इलाज कराने की क्या है। उसके बेसिस पे हम पेशेंट का एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान बनाता है। फॉर एग्जांपल कोई पेशेंट है जो बहुत अफोर्ड नहीं कर सकता और हम उसको बहुत महंगी दवाइयाँ लिख देंगे तो वो ऑब्वियसली दवाइयाँ ले ही नहीं पाएगा। तो पेशेंट, फिर कुछ पेशेंट है जो दूर से आया है, बार बार दवाई के लिए आ नहीं सकता। कोई पेशेंट है जो पास में रहता है, कहता है फिफ्टीन डेज में आके दिखा दूंगा। तो पेशेंट किस तरह से फॉलोअप करेगा, क्या लॉजिस्टिक्स है, कितना अर्जेंट है। कोई पेशेंट है जिसकी शादी दो साल बाद होने वाली है, उस पर टाइम है। एक मरीज शादी पंद्रह दिन के बाद है, उस पर टाइम नहीं है। तो इसके बेसिस पे हम एक ट्रीटमेंट प्लान बनाते हैं कि उसको कितना क्विकली इलाज चाहिए, कितना अच्छा इलाज चाहिए, कितना वो सेक्स करने वाला है। फॉर एग्जाम्पल एक बूढ़ा आदमी है जिसकी नई शादी हुई है, उसको सेक्स रोज़ करना है, और एक बूढ़ा आदमी है जिसको अपनी वाइफ से सेक्स करना है महीने में एक बार, तो दोनों का इलाज अलग होगा। डेली वाले को हो सकता है कि हम इम्प्लांट के लिए सजेस्ट करें, और जो वंस इन अ मंथ या वंस इन टू मंथ्स वाले हैं, हो सकता है उनको हम सिर्फ इंजेक्शन ही सजेस्ट करें। तो पेशेंट पे डिसाइड करता है कि उसका इलाज क्या होना है।
Erectile dysfunction के इलाज में सबसे नए ट्रीटमेंट ऑप्शंस क्या हैं?
तो पहले एक था आज से पाँच साल पहले कि अगर erectile dysfunction है तो या तो दवाई चलेगी या सर्जरी होगी, पर अब दवाई और सर्जरी के बीच में कुछ ट्रीटमेंट ऑप्शंस आ गए हैं जो कि पेशेंट्स को ठीक कर सकते हैं। और उसके अंदर जो चार ट्रीटमेंट ऑप्शंस है जो आज के दिन रिसर्च में है और क्लिनिकली यूज हो रहे हैं, उसमें एक है low intensity shock wave therapy, एक है P Shot, एक है P Shot प्लस और एक है स्टेम सेल थेरेपी। तो इन चारों की वजह से बहुत सारे पेशेंट्स में इम्प्लांट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। शॉक वेव थेरेपी पेनिस में शॉक्स देके पेनिस के अंदर जो डैमेज हुआ उसे रिपेयर करती है। P Shot और P Shot प्लस में हम ब्लड से फैक्टर्स बनाते हैं, ग्रोथ फैक्टर्स जो कि पेनिस में जाके पेनिस में ग्रोथ कराती है। और स्टेम सेल थेरेपी लेटेस्ट है जिसमें हम पेशेंट के पेट से या पेशेंट के ब्लड से स्टेम सेल, स्टेम सेल मतलब कि नया जीवन, नए सेल्स, अमृत, जिसको हम पेनिस में इंजेक्ट करते हैं और पेनिस में फिर से नई ब्लड सप्लाई बनके erectile dysfunction ठीक हो सकता है। पर ये सब में काम नहीं करते, पर 50-60 पेशेंट पेशेंट्स में ये दवाई नहीं काम कर रही तो दवाई काम करनी शुरू हो जाती है या दवाई का यूज़ खत्म हो जाता है।
अगर आप इरेक्टाइल डिसफंक्शन का इलाज ढूंढ रहे हैं तो क्या करें?
अगर आप erectile dysfunction का इलाज ढूंढ रहे हैं तो पहला बता दूं आपको, आप ठीक हो सकते हैं। Erectile dysfunction कंप्लीटली क्योरेबल है। अगर आप उसको कोई बोलता है कि क्योरेबल नहीं है तो वो झूठ बोल रहा है, पर क्योर क्या है वो आपको ढूंढना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक गोली खाएंगे, खांसी जुकाम नहीं है। Erectile dysfunction क्रॉनिक प्रॉब्लम है। क्रॉनिक प्रॉब्लम मतलब chronic liver disease, chronic kidney disease, BP, sugar, इसका इलाज लंबे समय चलता है और अगर आप इलाज कराएंगे तो इससे आपको अच्छा इलाज मिलेगा, अच्छा इलाज से ठीक भी होंगे। अब अच्छे इलाज के अंदर प्रॉब्लम क्या है, erectile dysfunction में हर आदमी ज्ञानी है।
Erectile dysfunction का इलाज आपको केमिस्ट से लेकर रिक्शे वाला तक दे देगा, ठीक है, क्योंकि ED के अंदर आपको गोली खिलाने वाले बहुत लोग हैं। तो आपको एक ही सजेशन है कि अगर आपको erectile dysfunction है तो क्वालिफाइड आदमी से, वो यूरोलॉजिस्ट हो, वो एंड्रोलॉजिस्ट हो, वो क्वालिफाइड हो, वो आदमी ने ED के ऊपर पढ़ाई, रिसर्च, स्टडीज़ कर रखी हो, क्योंकि आज के दिन ज्ञान यूट्यूब पे बहुत अवेलेबल है, हर आदमी अपने आप को बताता है स्पेशलिस्ट, चाहे उसकी क्वालिफिकेशन हो या ना हो, और फाइनली मिलेगा आपको क्या, सांडे का तेल, ठीक है, सांडे का तेल ही खरीदना है तो फिर इतने पैसे क्यों खर्चने हैं। तो इसलिए अगर आप इलाज करा रहे हो तो प्रॉपर जगह कराइए, उससे आपको अच्छा इलाज मिलने की फुल संभावना है।
Erectile dysfunction के इलाज के सर्जिकल ऑप्शंस क्या हैं?
तो अब आप सब कुछ कर चुके हैं, दवाइयाँ कर ली, P Shot कर लिया, स्टेम सेल कर लिया, नहीं खड़ा हो रहा, पेनिस ने जवाब दे दिया है, पेनिस ऐसे लटका है जैसे ख़त्म है, मतलब उसमें कोई जान है नहीं। तो ऐसे मरे आदमी को साथ में लेके चलने का फ़ायदा नहीं है। तो उसको ठीक करने के लिए आज के दिन सर्जरीज अवेलेबल है। तो सर्जरीज में Penile Implants नाम की सर्जरी होती है। जैसे किसी की आंखें ख़राब हो जाए, लेंस चेंज होता है, किसी का हार्ट ख़राब हो जाए, वॉल्व चलते हैं, किसी का, ये तो नहीं ना किसी का हार्ट ख़राब हुआ, आपके घर में बोला आपके फादर को या आपके ग्रैंडफादर को हार्ट अटैक आया, बोलो मरने दो, मत डालो स्टेंट, क्योंकि दवाई से इलाज नहीं होता तो हम इनको मरने देंगे, नहीं, आप चेंज कराते हो। किसी आदमी का पैर टूट जाए, कूल्हा टूट जाए, तो आप कहते हो नहीं इसको पड़े रहने दो बेड के ऊपर, नहीं, कूल्हा चेंज कराते हो कि आदमी फिर चल पाए। आपकी ग्रैंड मदर को मोतियाबिंद हो गया, आप कहते हो नहीं अंदर रहने दो, नहीं, आप चेंज कराते हो। उसी तरह अगर आपका पेनिस खराब हो गया है, दवाइयाँ नहीं काम कर रही है, तो आप उसके अंदर नई रॉड या नई इम्प्लांट डलवा सकते हो, जिससे पेनिस फिर से ठीक हो सकता है। पेनाइल इम्प्लांट के बारे में और अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल पर बहुत सारी वीडियोज़ है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, तो ज़रूर देखिएगा। पर अगर मेडिकल ट्रीटमेंट फेल हो चुकी है तो सर्जरी से भी आज के दिन erectile dysfunction में बहुत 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 अच्छे इलाज अवेलेबल है।
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best.